पूर्विदिली नगर निगम में फैले भरष्टा चार को लेकर कर्मचारी यूनियन नेता मुकेश व्यद ने नर्व निर्वाचित मेयर श्याम सुन्दर अगरवाल से निगम मुखैले में मुलाकात की इस दोरान मुकेश व्यादे ने व्रष्ट अधिकारियों के खिलाब कारवाई की मांग को लेकर मेर को ग्यापन सौपा इस मौके पर दर्जनो निगम कर्मुचारी भी मौजूद रहे श्याम सुंदर अगरवाल से मुलाकात कर मुकेश यूनियन की तरफ से सबसे पहले उन्हें मापोर बनने की बधाई दी उसके बाद ग्यापन सौपा मुकेश ने कहा कि पूर्वी दिली नगर निगम में ब्रष्टाचार चरम पर है बिना रिश्वत के कोई काम नहीं होता कई बार शिकायत की गई लेकिन कोई कारवाही नहीं की गई अधिकारियों की काली कर्तूत का वीडियो सौपा गया लेकिन भरष्ट अधिकारियों के खिलाव कोई कारवाई नहीं हुई वैद्दे ने कहा कि निगम में करमचारियों का अधिकारी शोशन करते है करमचारियों को पक्का करने में भी धांदली हो रही है लेकिन शिकायत के बावजूद कुछ नहीं हुआ, वैदे ने कहा कि नर्वनिर्वाचित मेहर से उम्मीद है कि वे ब्रष्टचार के खिलाब कारवाई करेंगे अधिकारी काम नहीं करते थे, तो मुझे पून उमीद है, विश्वास है, मैंने साब सच प्राथना किये कि सर जो ब्रष्टचार में चल रहा है, इस ब्रष्टचार पर रोक लगाएं, और सबुस सहीद हम सिकायते हैं मुख्य रूप से किस तरीकी का पर रष्टचार चल रहा है निगम में ब्रष्टचार बहुत सारे हमारे करमचारियों का शोशन किया जाता है, करमचारियों के जबरदस्ति, चार-चार काम कराते हैं, फिर वो थक्ते हो भी चारे पैट जाते हैं, फिर उन से महीन अताय कर क्ते हैं, बेतेटे, घरबैटकान, को वितन दिलाना और जैसे करमचारि पक्ते होते हैं। जो चरान में का करमचारियों का कै都 और का 2015 में जाए गये, पैसे, देदे करके उन को पक्ता करा दिया, 9 लाक रुपे लेके, तो ये सारा फर्जा ये में हम बेर साथ सा बात किये चर्चा किये और इनकी सब के हम जाज कराएंगे और जितने भी फरजी लोग हैं उने सब जेल भीजवाएंगे और जितने भी जिनके अधिकार हैं उनके अधिकार हम उनको दिलवाएगे Top Story Bureau के लिए दिल्ली से रवी डालमिया की रिपो